सो हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है मोहित और आज के इस video में हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपने class 12th के चैप्टर 4 को, और ये video हमारा उस चैप्टर का पार्ट 6 है। इस video में हम random module और वेब ब्राउजर और यूआरएल लाइब्रेरी के बारे में थोड़ा समझेंगे और फिर उसके बाद इस चैप्टर को हम यहीं पे खत्म करेंगे। अब आपके दिमाग में यहाँ पर एक क्वेश्चन आएगा कि इसके बाद भी तो हमारा एक टॉपिक था जो कि था क्रिएटिंग Python Libraries को, तो क्या हम उसको नहीं करेंगे? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ऐसा आप सोचने की गलती मत कीजिए, क्योंकि हम उसको भी करेंगे, लेकिन मैं उसको इस प्लेलिस्ट में ऐड नहीं करूंगा। मैं उसको अपने Python की जो प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग वाली सीरीज है class 12th की, मैं उसे वहां पर ऐड करना चाहूंगा, क्योंकि वो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बहुत ही ज़्यादा तो दूर की बात है, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, वहां से एक भी क्वेश्चन उठ के नहीं आएगा। लेकिन इस video में हम जो डिस्कस करने वाले हैं, मैं आपको गारंटी देता हूं कि यहां से आपको 3 मार्क्स का क्वेश्चन 100% आने वाला है इस video से, और ये भी हम इस video में डिस्कस करेंगे कि क्या और कैसे आता है। इसके साथ ही हम इस video में random module के बारे में तो पढ़ेंगे ही, और इसके अलावा हम दो क्वेश्चंस और डिस्कस करेंगे अपनी प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग वाली सीरीज में, जहां पर हम उन क्वेश्चंस को देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चंस हमें आते हैं और उनको कैसे प्रोग्राम किया जाता है। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं random module के बारे में जानना। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी लाइब्रेरी या मॉड्यूल को हमें यूज करने के लिए सबसे पहले उसे इंपोर्ट करना होता है, तो उसे इंपोर्ट कर लेते हैं। चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखना चाहूंगा इंपोर्ट रैंडम। जैसा कि हम जानते हैं कि हम इसे अलायस नेम से भी इंपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इंपोर्ट रैंडम करके ही छोड़ देते हैं और यहाँ पर कोई एरर नहीं आया, इसका मतलब कि जो मॉड्यूल है हमारा वो अच्छे तरीके से इंपोर्ट हो चुका है। तो चलिए अब इसको यूज करना शुरू कर देते हैं। तो अब इस random module को तो हम पूरी तरीके से पढ़ नहीं सकते, तो इसीलिए हमारे class 12th के सिलेबस में सिर्फ दो ही फंक्शंस इंपॉर्टेंट है 100% के लिए, और एक जो फंक्शन है इस random module का वो ऑप्शनल है, जिसे आप चाहें तो कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, वो आपके ऊपर डिपेंड होता है। तो कौन सा है वो पहला पहला जो random module का फंक्शन है वो है हमारे पास खुद रैंडम, और दूसरा है हमारे पास रैंडइंट, और जो तीसरा है हमारे पास जो कि ऑप्शनल है वो है रैंड रेंज। तो चलिए एक एक करके इन सभी के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे रैंडम फंक्शन के बारे में। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा रैंडम डॉट रैंडम और ये हमारा फंक्शन होगा। और अगर आपको यहाँ पर कुछ अटपटा सा लग रहा हो तो मैं आपको बता दूं कि ये जो रैंडम है, ये वाला रैंडम, ये हमारा फंक्शन है इस random module से, और ये वाला जो रैंडम है ये हमारा नेम स्पेस है इस random module का।
जो कि हमने अपने पीछे वाले वीडियोस में पढ़े थे। आई होप कि आपको वहां पर क्लियर हो गए होंगे कि नेम स्पेस का कॉन्सेप्ट क्या होता है और क्यों होता है। तो अब अगर मैं यहाँ पर एंटर प्रेस करता हूं तो ये मुझे एक रैंडम नंबर जनरेट कर रहा है, 0.842141 समथिंग ऐसे रिटर्न कर रहा है। तो जब भी आप यहाँ पर रैंडम डॉट रैंडम लिखते हैं तो आपको यहाँ पर 0 पॉइंट समथिंग ही कुछ वैल्यू मिलने वाली है। तो इसका मतलब ये है कि रैंडम फंक्शन हमें एक 0 और 1 के बीच में कोई एक वैल्यू रिटर्न करता है, 0 पॉइंट समथिंग कोई वैल्यू वो रिटर्न करता है। अब उसकी जो लोवेस्ट वैल्यू 0 है वो रिटर्न नहीं करेगा और उसकी जो हाईएस्ट वैल्यू 1 है वो भी रिटर्न नहीं करने वाला है ये random module. तो अगर मैं इसे फिर से रन करता हूं तो वापस ये मुझे यहाँ पर 0.60922 समथिंग ही रिटर्न कर रहा है। तो आई होप कि आपको ये random module का रैंडम फंक्शन क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं चलिए दूसरे फंक्शन के बारे में जो कि है रैंड इंट। तो रैंड इंट क्या करता है? रैंड इंट के लिए आपको सिंपल यहाँ पर लिखना है रैंडम नेम स्पेस डॉट, यहाँ पर मैं लिखना चाहूंगा रैंड इंट, और ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको लोवेस्ट वैल्यू पास करनी है। मैं मान लेता हूं यहाँ पर पास कर देता हूं 1। दूसरी वैल्यू जो आपको पास करनी है वो है आपको हाईएस्ट वैल्यू। तो मान के चलते हैं कि हम 1 और 10 के बीच में एक रैंडम नंबर को जनरेट करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं यहाँ पर हमारी जो हाईएस्ट वैल्यू होगी वो होगी 10, और सिंपल आपको ये रैंड इंट फंक्शन इस टाइप से आप रेंज प्रोवाइड करेंगे और ये आपको उसके बीच में एक कोई नंबर जनरेट करके दे देगा। अब आप यहाँ पर एक चीज ध्यान देंगे तो यहाँ पर यह भी पॉसिबल है कि जो आप हाईएस्ट वैल्यू पास कर रहे हैं वो भी आपको रिटर्न कर दी जाए एज अ रैंडम नंबर, या फिर आप जो लोएस्ट नंबर पास कर रहे हैं वो भी आपको रिटर्न कर दी जाए एज अ रैंडम नंबर। अगर मैं इसको दूसरी बार रन करता हूं तो ये मुझे 9 रिटर्न कर रहा है, तीसरी बार करता हूं तो 5 कर रहा है, चौथी बार करता हूं तो 6 कर रहा है, पांचवी बार करता हूं तो 1 कर रहा है। तो देखा आपने, तो यहाँ पर हमारे पास जो हाईएस्ट वैल्यू थी वो भी रिटर्न कर दी गई और जो लोवेस्ट वैल्यू थी वो भी रिटर्न कर दी गई। अब ये पहले से ही मैंने कोई प्रोग्राम करके नहीं रखा है इसको। आई होप कि आप समझ रहे होंगे और आप खुद भी ट्राई करना चाहेंगे। तो चलिए अब बात करते हैं अपने तीसरे फंक्शन की जो कि है रैंड रेंज की। तो आपको सिंपल यहाँ पर लिखना है रैंडम डॉट रैंड रेंज और यहाँ पर आपको एक स्टार्टिंग वैल्यू को पास करनी है। तो इससे होगा क्या, अच्छा एक चीज मैं आपको बताना भूल गया कि ये जो रैंड इंट है वो एक इंटीजर वैल्यू ही पास करेगा, पॉइंट में आपको वैल्यूज बिल्कुल पास नहीं की जाएंगी। पॉइंट में कैसे पास की जाएंगी उसके बारे में भी हम जानेंगे। फिलहाल बात करते हैं यहाँ पर रैंड रेंज की। ये भी हमें एक इंटीजर रैंडम नंबर को रिटर्न करेगा, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस ये है कि हमें सिर्फ एक ही वैल्यू पास करनी होगी। और सपोज मान के चलते हैं आप 0 और 10 के बीच में कोई भी रैंडम नंबर जनरेट करना चाहते हैं, यहाँ पर हमारा 1 टू 10 था, तो रैंड इंट जब आप यूज करते हैं तो हाईएस्ट वैल्यू और लोवेस्ट वैल्यू आपको दोनों प्रोवाइड करने की जरूरत है। लेकिन जब आप रैंड रेंज फंक्शन को यूज करते हैं तो आपको सिंपल एक हाईएस्ट वैल्यू को स्टार्टिंग पॉइंट आपको पास करना है और वहां पर आपको उस रेंज के हिसाब से आपको वहां पर वैल्यूज एक रैंडम नंबर के रूप में रिटर्न कर दी जाएंगी। यहाँ पर हमें टू मिला, अगर मैं इसे दूसरी बार रन करता हूं तो ये मुझे यहाँ पर थ्री रिटर्न कर रहा है, तीसरी बार एट रिटर्न कर रहा है, चौथी बार सिक्स रिटर्न कर रहा है और ये ऐसे ही चलता जाएगा। तो आई होप कि रैंड रेंज भी क्या करता है ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको यहाँ पर दो मेरी तरफ से मैं ऑप्शनल बताना चाहूंगा, ये तीनों आपको याद रखने हैं, लेकिन अभी जो मैं बताने वाला हूं वो आप याद नहीं रखते हैं तो भी चलेगा। मान के चलते हैं कि हमारे स्कूल में 100 बच्चे हैं और उन 100 बच्चों में से 15 बच्चों को पिकनिक के लिए लेकर जाना है। अब हम सीधे तो नहीं बोल सकते कि ये मेरा दोस्त है, तू इधर आजा, तू मेरा दोस्त नहीं है, चल बाहर निकल, ये मेरा दोस्त है, आजा, तू भी आजा, तू भी आजा, तू मेरा दोस्त नहीं है, चल बाहर निकल, ऐसे तो हम कर नहीं सकते। तो हम यहाँ पर आएंगे Python के पास, Python से मदद मांगेंगे। Python बोलेगा कि तुम यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिखना, रैंडम डॉट यहाँ पर सैंपल, और इस सैंपल, ये जो सैंपल है ये हमारा फंक्शन है इस रैंडम मॉड्यूल से। और अब Python हमसे पूछेगा कि तुम्हारी रेंज क्या है, कितने बच्चे हैं तुम्हारे स्कूल में। तो उसके लिए हम यहाँ पर रेंज फंक्शन को पास करेंगे जिसके बारे में हमने पढ़ा था। तो हमारी रेंज जो है वो हंड्रेड है। तो अब दूसरे पैरामीटर पे हमें वो पास करना है कि हम कितने बच्चों को चाहते हैं। हम सौ में से पंद्रह बच्चों को चाहते हैं, तो सिंपल हमें उतनी वैल्यूज को पास कर देनी है। मैं यहाँ पर 15 पास करूंगा तो ये क्या करेगा हम Python कि इसने क्या बोला कि अगर तुमने 100 नंबर डिसाइड कर दिए हैं तो मैं उनमें से उन सभी के रोल नंबर्स को रिटर्न कर रहा हूं, तुम उन्हें चूज कर लेना, राइट। तो ये जो भी नंबर्स रिटर्न होंगे 15 नंबर रिटर्न होने वाले हैं 100 में से कुछ इस तरह 27, 90, 86, 34 डॉट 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 Python ने हमें यहाँ पर रिटर्न कर दिए। अब ऐसी बात नहीं है कि हर बार यही आएंगे, अगर हम इसे दूसरी बार रन करते हैं तो Python हमें यहाँ पर दूसरी वैल्यू को रिटर्न करने वाला है। सपोज अगर मैं यहाँ पर 100 में से सिर्फ 10 ही कर दूं तो मुझे यहाँ पर ये 10 वैल्यू को रिटर्न करेगा कुछ इस तरह। और ये हर बार आपको ध्यान रखना है कि हर बार सेम नहीं आने वाला है। तो आई होप कि ये सीन के साथ आपको सैंपल फंक्शन भी क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं अपने पांचवें फंक्शन की, जो कि है हमारा ट्रायंगुलर। तो ये ट्रायंगुलर क्या करता है, जैसा कि मैंने आपको पीछे बताया था कि मैं आपको बताऊंगा कि दो इंटीजर्स के बीच में कैसे आप पॉइंट वाली वैल्यूज को रिटर्न करवा सकते हैं। तो चलिए उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो उसके लिए आपको यहां पर लिखना है रैंडम डॉट ट्रायंगुलर, और ये ट्रायंगुलर हमारा फंक्शन है रैंडम मॉड्यूल का, और इसके अंदर आपको यहाँ पर दो नंबर्स को पास करने हैं, और ये दो नंबर वो होंगे जिनके बीच में हम पॉइंट में रैंडम नंबर को जानना चाहते हैं। तो मान के चलते हैं कि हम टू और फोर के बीच में एक कोई पॉइंट वाली वैल्यू चाहते हैं, तो सिंपल आपको यहाँ पर वो वैल्यूज पास कर देनी है, टू और फिर फोर।
ठीक है, पहले लोवेस्ट वैल्यू फिर हाईएस्ट वैल्यू। और अगर मैं यहाँ पर एंटर प्रेस करता हूँ तो ये मुझे यहाँ पर 2.4451 समथिंग रिटर्न कर रहा है। अब ऐसी बात नहीं है कि 2 है तो यहाँ पर 2 ही रिटर्न होगा, बिल्कुल नहीं, 2 और 4 के बीच में कोई वैल्यू रिटर्न करने वाला है तो ये यहाँ पर 2.97 कर रहा है, 2.46 कर रहा है, 3.20 कर रहा है। देखा आपने, ऐसे ही आपको यहाँ पर रिटर्न वैल्यूज कर दी जाएंगी। तो I hope कि आपको ट्रायंगुलर फंक्शन भी क्लियर हो गया होगा। ये सैंपल और ट्रायंगुलर के बारे में हमने बात किया, ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये मैंने आपको इसलिए बताया ताकि आप अपने प्रोजेक्ट में आपको कहीं ऐसी जरूरत पड़ सकती है इस सीन के हिसाब से, तो आप वहां पर ये चीज कर सकते हैं। इस Random module के ऊपर हम और 2-3 क्वेश्चंस करेंगे प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग वाली सीरीज में, जहां पर हमें ये Random module का जो कॉन्सेप्ट है, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, 3 मार्क का क्वेश्चन आएगा, वो आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं अपने Webbrowser module की। तो Webbrowser module क्या करता है, सबसे पहले हम जानते हैं कि हमें किसी भी लाइब्रेरी को यूज करने के लिए उस मॉड्यूल को या लाइब्रेरी को इंपोर्ट करना होता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए ना इंपोर्ट कर लेते हैं। फिर इंपोर्ट वेब और B R O W S E R, okay, spelling बिल्कुल ही सही है, ओके, कोई एरर नहीं आया, मतलब बिल्कुल सही है हमारा जो, अरे रे एक चीज मैं करना भूल गया, इसको यहाँ पर import web browser as W B कर लेते हैं, बहुत ज्यादा बड़ा नाम है, बार बार लिख के थक जाएंगे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं ये वेब ब्राउजर कैसे यूज किया जाता है। तो अगर आप ये अपने प्रोग्राम के अंदर से ही किसी एक पर्टिकुलर वेबसाइट को खोलना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको सिंपल यहाँ पे उसका नेम स्पेस देना है लाइब्रेरी का, और इसके अंदर हमारे पास एक फंक्शन होता है ओपन करके, और इस ओपन फंक्शन के अंदर आपको सिंगल या डबल कोट्स के अंदर एक स्ट्रिंग पास करनी है। और ये स्ट्रिंग क्या होगा, ये स्ट्रिंग हमारा यूआरएल होगा उस वेबसाइट का। जैसे कि मान के चलते हैं कि हम गूगल को ओपन करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा G O O G L E dot com, okay. तो ये क्या करेगा यहाँ पर, सबसे पहले तो अगर ये मुझे ट्रू रिटर्न करता है तो बिल्कुल सही बात है, और अगर फॉल्स रिटर्न करता है तो बिल्कुल ही गलत बात है। तो मैं इसको रन करूंगा, यहाँ पर इसने मुझे ट्रू रिटर्न किया और एक मेरे पास यहाँ पर विंडो खुलेगा, और इस विंडो में, अरे बाप रे, ये तो इंटरनेट एक्सप्लोरर है, ये डिफॉल्ट कैसे है, बहुत टाइम लगने वाला है खुलने में, लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये गूगल डॉट कॉम ओपन करने की कोशिश जारी है, राइट। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो गूगल की वेबसाइट है वो आपको यहाँ पर मिल चुकी है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर कोई दूसरा लिंक पास करता हूँ, मान लेते हैं जैसे youtube.com, तो youtube.com, ओके, बिल्कुल सही है, हाँ सही है, लेकिन मैं यहाँ पर एक दूसरा फंक्शन इस्तेमाल करूंगा। ये तो हम जानते ही हैं कि ओपन करेंगे तो youtube.com ओपन हो जाएगा, लेकिन मैं यहाँ पर एक जो हमारा दूसरा फंक्शन है उसको इस्तेमाल करना चाहूंगा, वो जो कि है ओपन न्यू। तो ये ओपन न्यू क्या करेगा, चलिए इस्तेमाल करके देख लेते हैं। तो ये जो ओपन और न्यू था, इसने मुझे यहाँ पर एक दूसरा विंडो खोल के उसमें youtube.com ओपन किया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो पहला हमारा था वहां पर ये गूगल, और जो दूसरा विंडो है उसमें हमें यहाँ पर यूट्यूब खोल के दिया गया है। आई होप कि आपको Webbrowser module के जो दो फंक्शन थे जो कि हमें काम में आ सकते हैं वो आपको यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। अब मैं चाहता हूं कि आप एक सर्च इंजन बनाओ। Search engine in the sense कि आप नीचे कमेंट में एक ऐसा कोड लिखो जो कि यूजर से लिंक को इनपुट लेगा, उस वेबसाइट की लिंक को इनपुट लेगा, और जैसे ही वो एंटर प्रेस करता है तो वो वेबसाइट उसकी खुल जाएगी। तो आई होप कि ये काफ़ी इजी प्रोग्राम है, आप यहाँ पर कर लेंगे। और जो भी पहले सबसे पहले कमेंट करेगा मैं उसका कमेंट जो है वो पिन करूंगा और उसको दिल दूंगा। दिल तो मैं सबको ही देता हूं। तो चलिए आप आई होप कि आप सर्च इंजन को बनाएंगे, बनाने की कोशिश करेंगे और नीचे आप कमेंट करेंगे और कभी फुर्सत मिला तो हम उसे वहां पर डिस्कस कर लेंगे। तो बस फिर इसी के साथ हमारा ये चैप्टर खत्म होता है। आई होप कि इस चैप्टर में आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आया होगा, सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। लेकिन फिर भी अगर कोई चीज़ क्लियर नहीं हुई है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं कि कौन सी वो चीज़ है जो कि आपको क्लियर नहीं हुई है। मैं कोशिश करूंगा उस चीज़ को क्लियर करने की। और जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही video में बताया था कि जो हमारा अगला टॉपिक है क्रिएटिंग Python Libraries को, उसको भी हम करने वाले हैं, लेकिन वो इस प्लेलिस्ट में नहीं होगा। तो बिल्कुल आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि मैंने ये चीज़ क्यों नहीं करवाई, उसको भी हम करेंगे, लेकिन अपनी प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग वाली सीरीज में मैं उसको उस प्लेलिस्ट में ऐड करना पसंद करूंगा और वहीं पे हम उस चीज़ को कंसीडर करके और प्रैक्टिकल करके देखेंगे। अब मिलते हैं अगले video में, जहां पर मैं आपको नोट्स वगैरह इस चैप्टर के और क्वेश्चन बैंक्स और ये सारी चीजें जो कि हमने फंक्शन चैप्टर में प्रोवाइड की थी वो आपको मैं वहां पर दूंगा। और उसके बाद हम फाइल हैंडलिंग वाले चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, जहां पर हम फाइल्स के साथ खेलना सीखेंगे। खेलना इन द सेंस कि हम ओपन करना, राइट करना, अपने कुछ डेटा को ऐड करना, वो सारी चीजें हम जानने वाले हैं। तो बस फिर मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए गुड बाय।